Hello, hello everyone, this is your mentor Ekta. I welcome you all on this platform of CCA ACADEMY. CCA ACADEMY के YouTube platform पर आपका हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। मैं लेके आई हूँ मॉक टेस्ट नंबर फाइव हमारे पीजीटी या फिर जो भी एग्जाम क्लास थर्ड के होंगे उनके पेपर वन की तैयारी का आज हमारा मॉक टेस्ट नंबर फाइव रहेगा। जितनी भी इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन थी वो हम फर्स्ट क्लास में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपको क्वेश्चन नहीं आता है आपको ऑप्शन नंबर ई आंसर करना है, राइट। अगर आप ई ऑप्शन ब्लैंक रखते हो तब भी नेगेटिव मार्किंग होगी, राइट। और साथ में ही पॉइंट फाइव यानी आधे मार्क्स की नेगेटिव मार्किंग रहेगी अगर आपका कोई भी क्वेश्चन गलत होता है। साथ में नेशनल एंड इंटरनेशनल अफेयर्स यानी करंट अफेयर हम डिस्कस कर रहे हैं, तो साथ ही के साथ अगर आपका मई में एग्जाम है तो अप्रैल तक की करंट अफेयर आपको कवर करके जाना है, राइट। तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि अगर आपका इस संडे को एग्जाम है तो कुछ इंपॉर्टेंट जो अप्रैल और अप्रैल के करंट अफेयर हैं वो कवर हो जाएँ। I hope आपको ये सीरीज अच्छी लगी होगी, अच्छी लगेगी। लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत फ्रूटफुल वीडियो सीरीज रहेगी। चलिए शुरू करते हैं, एग्जाम के क्वेश्चन पर ही आते हैं, ठीक है। चलिए ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? फर्स्ट क्वेश्चन है, in which year was the United Nation Specialised Agency WHO established to improve the global health sector? ठीक है, वैश्विक स्वास्थ्य क्षेत्र में सुधार के लिए संयुक्त राष्ट्र की विशेष एजेंसी विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ की स्थापना किस वर्ष हुई थी, ये पूछा गया है। तो डब्ल्यू एच ओ किसकी ऑर्गेनाइजेशन है? यूनाइटेड नेशन की, यानी संयुक्त राष्ट्र का ही एक जो है ये संगठन है। इसकी फुल फॉर्म भी कई बार एग्जाम में आती है। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन कब इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, वर्ष उन्नीस सौ अड़तालीस में। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है? Recently which organisation has launched a new network CoviNet for corona virus. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डब्ल्यू एच ओ से ही रिलेटेड है, ठीक है। कोविनेट, ठीक है, ये डब्ल्यू एच ओ ने, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। भारत का कौन सा था? तो कोविन था, C O W I N for corona virus. Okay, चलिए थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है? When is the Indian Air Force I A F going to start organising the, okay ये जो है हो चुका है, राइट। गगन शक्ति, गगन शक्ति एक्सरसाइज जो है एयर मिलिट्री एक्सरसाइज थी, राइट। कंट्री की लार्जेस्ट एयर मिलिट्री एक्सरसाइज थी गगन शक्ति। किसके द्वारा ये कंडक्ट करवाई गई? इंडियन एयरफोर्स के द्वारा। कब? तो एक अप्रैल से ये करवाई गई थी गगन शक्ति, ठीक है। गगनयान मिशन भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। व्योम मित्रा जी उन्हें भेजा जा रहा है, राइट। तो ध्यान रखिएगा गगनयान मिशन भी इसरो का मिशन है। गगन शक्ति से मुझे याद आ गया, तो ध्यान रखना है। व्योम मित्रा जो है उनसे रिलेटेड है। Fourth question, the Reserve Bank of India RBI organising a function to mark its ninetieth year, when did it start its operation? तो पूछा गया है कि 90 वर्ष जो है आरबीआई को कंप्लीट हो चुके हैं, कब आरबीआई ने काम करना शुरू किया था? तो ये ब्रिटिश ईरा में शुरू हो गया था आरबीआई। आगे आने वाले क्वेश्चन में मैं ये भी बता दूँगी कि इसका राष्ट्रीयकरण यानी अ, हमारी स्वतंत्रता के बाद इसका राष्ट्रीयकरण कब हुआ है, तो वो भी हमने मैंने इसी वीडियो में ले लिया है एक क्वेश्चन, राइट। तो 1 अप्रैल 1935 से जो है हमारा RBI Reserve Bank of India शुरू हो गया था ब्रिटिश दौरा, दौर में, ठीक है। Question number fifth, the Papanasam, Papanasam dam also known as Kariyar dam, ठीक है, पपनासम बाँध जिसे कैरियार बाँध के नाम से भी जाना जाता है, ये कौन से राज्य में है? तो राज्य है जी option number A Tamil Nadu. Six question, IMT Trilet exercise 2024 which was concluded recently, which of the following countries not included in IMT Trilet? तो आईएमटी यानी इंडियन मैरीटाइम एक्सरसाइज है ये, राइट। और ये ट्राइलेट यानी तीन देशों के बीच में हुई है और चार ऑप्शंस में से ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट नहीं है। मालदीव ट्राइलेट का एक्सरसाइज का भाग नहीं था। भारत, मोजाम्बिक और तंजानिया के बीच में आईएमटी ट्राइलेट एक्सरसाइज कंडक्ट करवाई गई है। Okay, seventh question, when was the Board of Control for Cricket in India BCCI established? भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड बीसीसीआई की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी 1 दिसंबर 1928 को। Question number 8, who was recently awarded the prestigious Times Power Icon 2024 award? हाल ही में किसको प्रतिष्ठित टाइम पावर आइकन 2024 पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, विजय जैन जी को जो है टाइम्स पावर आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये क्वेश्चन आ गया, मैं अपने आपसे अभी डिस्कस भी कर रही थी कि when was the Reserve Bank of India RBI nationalised? भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो वर्ष उन्नीस सौ उनचास, नाइनटीन फोर्टी नाइन में इसका राष्ट्रीयकरण किया गया था। Question number 10, according to the recent report of which organization India's dependence on China and the European Union for world trade has increased by one to one point two percent in 2023? Question क्या कह रहा है कि चीन और यूरोपियन यूनियन पर भारत की निर्भरता में 1.2% की बढ़ोतरी हुई है। ये रिपोर्ट किसने जारी की है? तो ये रिपोर्ट अनकटाड यानी अंकटाड के द्वारा जारी की गई है। 2023 में इंडियन की डिपेंडेंसी 1.2% बढ़ चुकी है चाइना और यूरोपियन यूनियन पर।
राइट। फिर eleventh question, recently how many new geo geo park have been added by UNESCO to global geo park network? UNESCO द्वारा ग्लोबल जियो पार्क नेटवर्क में कितने जियो पार्क जोड़े गए हैं? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, 18। Question number 12, in which year was the telecom regulatory regulatory authority of India? TRAI की या तो फुल फॉर्म एग्जाम में आ सकती है या फिर इसका एस्टेब्लिशमेंट ईयर। आप अगर कोई भी कोई भी नेटवर्क का यूज कर रहे हो, आपको ट्राई के मैसेज जो है हमेशा आते ही होंगे कि सावधान रहें, ऐसे नंबर से कॉल आएगी तो रिपोर्ट कीजिए, फला फला फला। अभी थोड़े दिन पहले अलर्ट का भी जो है ट्रायल किया गया था, तो वो किसके द्वारा किया जाता है? ट्राई के द्वारा, T R A I, telecom regulatory regulatory authority of India. कब इसकी एस्टेब्लिशमेंट की गई थी? फरवरी 1997। ये जो स्टैटिक क्वेश्चन इस बार के वीडियो में लिए गए हैं ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कुछ एक ऐसी चीजें जो हमारी डेली लाइफ में हो रही हैं उन्हीं के ही स्टैटिक क्वेश्चन लिए गए हैं। ओके, तो फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे में ट्राई की एस्टेब्लिशमेंट की गई थी। Thirteen question, who was awarded the international cultural award in March 2024? मार्च 2024 में अंतर्राष्ट्रीय संस्कृति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो मीरा चरंदा, मीरा चरंदा जी को जो है ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। मीरा चरंदा जी को अंतर्राष्ट्रीय कल्चरल पुरस्कार यानी अंतर्राष्ट्रीय संस्कृति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। Fourteen question, with which of the following countries India has a dispute over the Katchatheevu द्वीप विवाद? कच्चाथीवू आइलैंड का जो ये विवाद है ये भारत का श्रीलंका के साथ है विवाद, ठीक है। तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में कच्चाथीवू द्वीप यानी कच्चाथीवू आइलैंड रिप्रेजेंट है। क्वेश्चन नंबर 15 और अंतिम क्वेश्चन है इंडियन जीके का, Hindustan Aeronautics Limited handed over two Dornier 228 aircraft to the Guyana Defence Force on April 1। Who is the current president of Guyana? तो इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आ जाते हैं। दो पेपर हमने प्रीवियस डिस्कस किए थे, वहां पर या तो राष्ट्रपति या फिर कहीं का प्रधानमंत्री, ये क्वेश्चन तो आते ही आते हैं, देखे हैं हमने। तो गुयाना जो है हाईलाइट रहा है। गुयाना के राष्ट्रपति कौन है? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, मोहम्मद इरफान अली। मोहम्मद इरफान अली। इंडोनेशिया के भी हम डिस्कस कर चुके हैं एक क्ला, क्लास में, हाँ प्रीवियस जो भी वीडियो आई थी उसमें मैं इंडोनेशिया का बता चुकी हूँ। क्वेश्चन नंबर 16 क्या कह रहा है? हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर 36 वर्षों बाद तीन दिवसीय शांत महायज्ञ का आयोजन किया गया? At which place in Himachal Pradesh was the 3 day Shant Mahayagya organized after 36 year? तो 36 सालों बाद शांत महायज्ञ आयोजन किया गया रोहडू की गवाश क्षेत्र में। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है।
सेवनटीन क्वेश्चन, किन्नौर में किस पंचायत में युवकों ने कृत्रिम ग्लेशियर बनाया है? तो ग्लेशियर को हिमाचल की लोकल भाषा में क्या कहते हैं? शिगड़ी कहते हैं। ये क्वेश्चन भी बार-बार एग्जाम में पूछा जाता है। In which panchayat in Kinnaur have the youth made artificial glacier? तो आर्टिफिशियल ग्लेशियर बनाया गया है किन्नौर की हांगो पंचायत में। ऑप्शन नंबर बी बहुत बहुत करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 18 क्या कह रहा है? मातृत्व लाभ अधिनियम उन्नीस सौ बासठ के तहत शिक्षा विभाग में तैनात महिला रसोइया या सहायिका हेतु कितने दिनों का मातृत्व अवकाश सुनिश्चित किया गया है? Under the Maternity Benefit Act 1962, how many days of maternity leave were ensured for female cooks or assistants posted in the education department? Himachal Pradesh के एजुकेशन विभाग यानी हाँ, एजुकेशन डिपार्टमेंट में जो भी आ, हम्म, शिक्षा विभाग में तैनात महिला रसोइया या सहायिका जो भी हमारे कुक्स और असिस्टेंट हैं उन्हें भी मैटरनिटी लीव जो है अब दी जाएगी, राइट। तो कितने दिनों की मैटरनिटी लीव दी जाएगी? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, 180 दिन। अभी तक टीचिंग स्टाफ, जो non teaching staff, official staff होते थे, उन्हें जो है मैटरनिटी लीव दी जाती थी, बट अब जो है इन्होंने ये भी प्रोविजन किया है जो फीमेल कुक्स हैं और असिस्टेंट्स हैं उन्हें भी मैटरनिटी लीव दी जाएगी। एजुकेशन डिपार्टमेंट में ये सुविधा दी गई है। क्वेश्चन नंबर 19, Himachal Pradesh में किस के किस स्थान पर फिडल हेड लुंगड़ू स्कल्पचर जो कि विश्व का सबसे ऊंचा है, कहां पर इसका उद्घाटन किया गया है? तो फिडल हेड लुंगड़ू स्कल्पचर जो है टॉलेस्ट है, ये स्कल्पचर लुंगड़ू स्कल्पचर फिडल हेड, ये धर्मशाला में इसकी इनॉग्रेशन की गई। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 20 क्या कह रहा है? हिमाचल प्रदेश सरकार किस विभाग का पुनर्गठन करेगी? Which department department will the Himachal Pradesh government reorganisation? Option number C correct है, excise and taxation department. Question number 21, Himachal Pradesh श्रम और रोजगार विभाग द्वारा नोटिफाइड स्कीम्स का नाम बताइए। तो यहाँ पर एक नई स्कीम आई है, Rajiv Gandhi and employment startup. 21 से 45 वर्ष के युवाओं को इसका फेज टू स्टार्ट हुआ है, जिन्हें भी ई टैक्सी जो है चलानी हो, लेनी हो, उनके लिए ये प्रावधान दिया है, दिया गया है फेज टू में। फेज टू अभी शुरू हुआ है। ऑप्शन नंबर बी जो है करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 22, Himachal Pradesh के, के कितने अस्पतालों में स्वास्थ्य सूचना प्रबंधन प्रणाली शुरू होगी? Health information management system will be started in how many hospitals of Himachal Pradesh? Option number A correct है, छप्पन स्वास्थ्य अस्पतालों में ये शुरू किया जाएगा health information management system. Question number 23, किस राज्य सरकार ने फिल्म नीति 2024 को मंजूरी दी है? Which state government has approved the film policy 2024? तो ये हमारे पास हिमाचल प्रदेश के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। इसका उद्देश्य क्या है? तो फिल्म निर्माण को बढ़ावा देना और सुविधाएं प्रदान करना इसका उद्देश्य है। Question number 24, under which scheme Himachal Pradesh Road Transport Corporation has started bus service for religious places? तो हिमाचल प्रदेश पथ परिवहन निगम ने किस योजना के तहत धार्मिक स्थलों के लिए बस सेवाएं शुरू की हैं? तो ये शुरू की गई हैं ऑप्शन नंबर ए, प्रथम दर्शन सेवा। ओके, तो एक क्वेश्चन और भी आता है यहाँ से, Himachal Pradesh road transport corporation की स्थापना कब हुई थी? वर्ष 1974, 1974 में। ध्यान रखना, नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 24, हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर दो दिवसीय बर्ड फेस्टिवल का आयोजन किया गया है? तो ये फरवरी में हुआ था। पौंग डैम, महाराणा प्रताप सागर झील भी कहते हैं, वहां पर बर्ड फेस्टिवल होता है। माइग्रेटरी बर्ड जो है वो आते हैं, दूसरी जगहों से माइग्रेट होके बर्ड आते हैं कुछ समय के लिए पौंग बांध में, पौंग झील में। ओके, कहाँ पर है ये? डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है। कौन सी नदी पर है? रिवर ब्यास पर है। इंपॉर्टेंट है। इसका दूसरा नाम महाराणा प्रताप सागर लेक है, ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 26, HP Shiva परियोजना के तहत किस नई किस्म के ड्राई फ्रूट की खेती की जाएगी जो कि अखरोट का एक विकल्प है? तो ड्राई फ्रूट में अखरोट का एक अल्टरनेट चुना गया है, ओके, जिसका नाम है American dry fruit pecan nut. Option number B correct है। तो एचपी शिवा परियोजना सात जिलों में शुरू की गई है। हम इसे डिस्कस भी कर चुके हैं एक वीडियो में, I hope आप देख रहे होंगे सारे मॉक टेस्ट। तो कुछ चीजें किन्हीं किन्हीं वीडियोस में डिस्कस होती हुई चल रही हैं। क्वेश्चन नंबर 27, हिमाचल प्रदेश के शिक्षा विभाग ने प्रदेश के स्कूलों में निर्वाचन शिक्षा पढ़ाने के लिए किसके साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ये क्वेश्चन मैं लास्ट वीडियो में भी डिस्कस कर रही थी कि हिमाचल प्रदेश में आपदा प्रबंधन यानी डिजास्टर मैनेजमेंट सब्जेक्ट का करिकुलम बनाने के लिए जो है शुरू कर दिया गया है। बट मैंने ये भी बताया था कि एक एमओयू सिग्नेचर भी हुए हैं इलेक्शन CMISSION ऑफ इंडिया और हिमाचल प्रदेश के एजुकेशन डिपार्टमेंट में, और इन्होंने किस लिए किया है कि स्कूलों में पढ़ाई जाएगी जी निर्वाचन शिक्षा यानी इलेक्शन एजुकेशन जो है पढ़ाने के लिए, प्रोविजन के लिए एमओयू सिग्नेचर किया गया education department of Himachal Pradesh and election commission of India. Question number 28, Himachal Pradesh में कितनी रामसर आर्द्र भूमियां हैं? How many Ramsar wetland are there in Himachal Pradesh? तो there are total 3 Ramsar wetland. इनके नाम भी लिख लीजिए, यहाँ पे मैंने दिए हैं। स्मॉलेस्ट है भारत की सबसे छोटी रामसर आर्द्र भूमि हिमाचल प्रदेश की रेणुका जी झील है, Renuka lake. Second one is Chandratal lake. Chandratal को ह्वेनसांग ने जो है लोहित्य सागर के नाम से पुकारा था, है ना? उनकी सु हाँ सुसीयू की जो बुक थी, यात्रा वृत्तांत था, ट्रेवलर गाइड था, उसमें इन्होंने लाहौलो लाहौल को पुकारा था। सी यू की किताब का नाम है और चंद्रताल को लोहित्य सागर, ठीक है। ओके, पोंग लेक भी जो है महाराणा प्रताप सागर झील, ये तीसरा वेटलैंड है Himachal Pradesh में। There are total three wetland Ramsar आर्द्रभूमियां हैं। कब ये सिग्नेचर हुआ था? तो 2 फरवरी 1971 में रामसर शहर में जो है ये सम, जो है कन्वेंशन हुआ था, इस पर सिग्नेचर किए गए थे, इसीलिए 2 फरवरी को वेटलैंड डे, विश्व आर्द्रभूमि दिवस जो है मनाया जाता है। बहुत सारी चीजें कवर हो गई एक ही क्वेश्चन से। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 29, Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री ने किस जगह पर सुख आश्रय आदर्श गांव परिसर की आधारशिला रखी है? At which place did the chief minister of Himachal Pradesh lay the foundation stone of Sukh Ashray Adarsh Gaon complex? तो बी लुथान में ये कॉम्प्लेक्स जो है बनाया जाएगा। सुख आश्रय किसके लिए है? तो स्टेट के चाइल्ड, जो भी ऑर्फन चाइल्ड हैं जिन्हें कि स्टेट गवर्नमेंट ने अडॉप्ट कर लिया है, उनके लिए सुख आश्रय आदर्श गांव बनाए जाएंगे या फिर ये कॉम्प्लेक्स बनाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 30, Himachal Pradesh के किस, किस रेलवे स्टेशन से अयोध्या के श्री राम मंदिर के लिए आस्था एक्सप्रेस ट्रेन शुरू की गई है? तो आस्था एक्सप्रेस ट्रेन शुरू की गई है श्री राम टेम्पल अयोध्या के लिए। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, अंब अंदौरा ऊना रेलवे स्टेशन से अयोध्या के लिए जो है अयोध्या धाम के लिए शुरू किया गया है आस्था एक्सप्रेस ट्रेन। अब करते हैं हिंदी के शुरू क्वेश्चन और 10 क्वेश्चन हिंदी के कवर करेंगे। क्वेश्चन नंबर 31 क्या कह रहा है? भाषा से तात्पर्य है। तो भाषा क्या होती है? भाषण देना, बोलना सीखना, ध्वन्यात्मक शब्दों द्वारा विचार प्रकट करना। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, ध्वन्यात्मक शब्दों द्वारा विचार प्रकट करना भाषा से तात्पर्य है। क्वेश्चन नंबर 32, कलानिधि का पर्यायवाची है। तो कलानिधि पर्यायवाची होता है ऐसे शब्द जिनका मीनिंग एक होता है बट वो अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज किए जाते हैं। फिर से रिपीट कर रही हूँ, पर्यायवाची शब्द ऐसे शब्द होते हैं जिनका मीनिंग एक होता है बट वो अलग-अलग जगहों पर यूज किए जाते हैं, उन्हें पर्यायवाची शब्द कहते हैं। तो कलानिधि का पर्यायवाची है option number B Rakesh. Question number 33, देव जमा आलय में, देव जमा आलय में कौन सी संधि है? तो ये है जी दीर्घ संधि, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, देवालय, है ना। दीर्घ संधि कैसे हुई? मतलब कि किसी भी दो स्वरों, देव व के बाद व अ, इस तरीके से लिखा जाता है। एक सेकेंड में बताती हूँ। हाँ, ये जो ब है ये ऐसा लिखा जाएगा, ये है ना, ये जो देव है, एक सेकेंड, एक सेकेंड एक सेकेंड। ओके, ये जो देव है, ये देव इस तरीके से लिखा जाएगा, ठीक है। ये जो ब हलंत लगा ये आधा ब बनेगा। जब इसमें व्यंजन स्वर लगता है अ, तब भी सारे व्यंजन जो है पूरे होते हैं। ये आलय, तो ये अ जमा आ ये बने जाते हैं इस तरीके से देवालय, राइट। ये दीर्घ स्वर बन गया, आ जो है दीर्घ स्वर होता है, इसीलिए ये दीर्घ संधि कहलाती है देवालय, ठीक है, राइट, ओके। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पर। अपनाना क्रिया किससे बनी है? तो अपनाना बनी है जी अपना, अपना, अपना और अपनाना। अपना जम अपना को अपनाना में चेंज किया गया तो सर्वनाम, अपनाना, अपना क्या होता है? सर्वनाम होता है, तो सर्वनाम से ये क्रिया बनी है, ठीक। क्वेश्चन नंबर पैंतीस क्या कह रहा है? ओके, कोस कोस पर पानी बदले चार कोस पर वाणी, किस परिवर्तन का उल्लेख है? तो ये है जी ऑप्शन नंबर डी, पानी, स्वाद और बोली के शब्दों का बदलाव, है ना। कोस कोस पर यानी कुछ किलोमीटर बाद जो है जैसे जैसे पानी बदलता है वैसे ही जो है बानी यानी बोली भाषा बदलती है। वही चार कोस पर चार किलोमीटर, हर चार किलोमीटर पर किलोमीटर या चार माइल्स कुछ भी बोल सकते हैं आप, है ना। तो हर चार जो किलोमीटर पर जो है वाणी यानी बोली बदलती है। तो कोस कोस पर पानी बदले यानी पानी का स्वाद बदल रहा है, और चार कोस पर बानी बदल रही है यानी बोली के शब्द बदल रहे हैं, शब्द बढ़ रहे हैं। तो पैंतीस का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। छत्तीस, सूचक का समानार्थक शब्द है। समानार्थक यानी जिन शब्दों के मीनिंग एक ही होते हैं, तो सूचक का ए द्योतक जो है ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। थर्टी सेवन, पेड़ से कई आम गिरे में कौन से कारक का प्रयोग किया गया है? तो से गिरे कर्ता ने कर्म को करने से के द्वारा, अपादान से जुदाई, कोई चीज अलग हो रही है, है ना, तो वहां पर अपादान से, से जो है यहाँ पर यूज हुआ है। पेड़ से आम गिरे, पेड़ से आम अलग हो रहे हैं, जुदाई हो रही है आम की पेड़ से, तो सी करेक्ट होगा, अपादान कारक है। और क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, दस जनवरी। राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? चौदह सितंबर को।
क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, ज्ञ का मिलन है, तो ज्ञ संयुक्त व्यंजन है। हम एक क्वेश्चन में पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, संयुक्त व्यंजन क्ष, त्र और ज्ञ। ज्ञ किस किस व्यंजनों से मिलकर बना है? ऑप्शन नंबर डी ज और ञ, ये ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। ठीक, फोर्टी क्वेश्चन, आधा तीतर आधा बटेर होना, तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, बेमेल और बेढंगा होना, आधा तीतर आधा बटेर होना। ओके, तो अब आ जाते हैं इंग्लिश के क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 41 से लेके 44, choose the correct determiner from the given option. She will, she will be having served food is in, ये जो है आ, किस टेंस में है ये पूछा गया है, तो ये फ्यूचर परफेक्ट टेंस है, विल हैव बीन, है ना। यहाँ से वी थ्री यूज हुआ है सर्व, तो बिल्कुल सही, परफेक्ट में वी थ्री यूज होता है। हैज हैव के साथ बीन का यूज किया जाता है, हैज हैव के साथ बीन का यूज किया जाता है, बिल्कुल सही। विल हैव बीन लगाया गया है, तो बिल्कुल सही है, ये फ्यूचर परफेक्ट टेंस में दिया गया है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। Question number 42, this lesson blanks difficult, this lesson is very difficult, option number B correct है। 43, a word और law no longer in use is called, ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन है। एक कोई शब्द और या फिर कोई कानून जो यूज में नहीं है बहुत समय से, उसे क्या कहते हैं? Obsolete. Obsolete, option number D correct है, obsolete. Question number 44, I love my books so much that I can not part blank them, I can not part with them, ठीक है, पार्ट माने अलग होना, यहाँ पे आई कैन नॉट पार्ट, मैं उन किताबों से अलग नहीं हो सकता, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। 45, choose the word that is spelled correctly from the given alternatives, तो डिसीव की कोई स्पेलिंग पूछी गई है, D E C E I V E, A option correct है। 46, choose the correct article from the given alternative. Okay, he is blank one eyed person, और ये मैं इंग्लिश की क्लास में बहुत अच्छे से करवा चुकी हूँ। ओके, यहाँ पर मुझे थोड़ा सा बताना पड़ेगा, ये, ये जो वन आइड पर्सन है ये इस तरीके से पढ़ा जा रहा है, वन आइड, ठीक, तो ये व, ये जो व है ये है कॉन्सोनेंट साउंड, ठीक है, कॉन्सोनेंट साउंड है। अगर यहाँ पे ओ नहीं देखना है आपको कि ओ जो है बाउल है, नो। यहाँ पर जब इसको वन पढ़ा जा रहा है तो वन जो है कॉन्सोनेंट साउंड दे रहा है। अगर कोई भी कॉन्सोनेंट साउंड अगर किसी सेंटेंस में यूज होती है तो वहां पर आर्टिकल ए का यूज किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, he is a one eyed person. Question number 47, choose the correct synonym of audacity. तो सिनोनिम एस से सिनोनिम एस से सेम मीनिंग, ध्यान रखना एस से सिनोनिम एस से सेम मीनिंग, तो ऑडेसिटी का सेम मीनिंग वाला ऑप्शन है boldness, right, option number D correct है। ऑडेसिटी का सिनोनिम है boldness. 48, choose the correct antonym of malice. Antonym यानी अपोजिट वर्ड, तो मेलिस का अपोजिट वर्ड होता है गुड विल, ठीक। ओके, 49 और 50 में डायरेक्ट इनडायरेक्ट यानी नरेशंस के ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो teacher said to the student let us start a lesson, तो teacher suggested to the student, बिल्कुल सही, that they should start a lesson, ये ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। और question number 50, he said to his teacher good night sir, तो he respectfully bade his teacher good night, बिल्कुल सही होगा ऑप्शन नंबर 50 का डी, दोनों का ही डी डी करेक्ट होगा। तो हमने जो है यहाँ पर कवर कर लिए हैं 50 क्वेश्चन। आज का मॉक टेस्ट नंबर 5 हमारा कंप्लीट हो जाता है। आई होप आपको ये सीरीज बहुत अच्छी लग रही होगी। आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए ये सीरीज, अम, आशा करती हूँ बहुत बहुत हेल्पफुल हो। और आप जो है कमेंट ज़रूर करेंगे कि आपको ये सीरीज कैसी लग रही है, और जो है शेयर ज़रूर करेंगे, लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you, thank you so much for watching this video.